नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Trade Guru चैनल में। आइए जानते हैं कल यानी कि 12 अप्रैल 2024 को nifty में किस लेवल पर ट्रेड बन सकती है। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से nifty में एक ही ट्रेडिंग जोन में सेशन चल रहा है, जो सेशन है 22,500 से 22,750 के बीच का। क्या nifty कल 22,750 के ऊपर ब्रेकआउट कर सकता है या नीचे की ओर 22,500 के नीचे भी जा सकता है? इसके लिए आइए जानते हैं कल nifty में किस प्रकार से ट्रेड बन सकती है। तो सबसे पहले जानते हैं यदि nifty गैप अप ओपन होता है, यदि कल nifty गैप अप ओपन होता है और ऊपर की ओर 22,775 के लेवल को ब्रेक करता है तो ऊपर की ओर हमारा पहला टारगेट रहेगा 22,840 और दूसरा टारगेट रहेगा 22,910। ऊपर की ओर 22,910 लास्ट टारगेट रहेगा हमारा। अब जानते हैं नीचे की ओर, यदि नीचे की ओर nifty 22,730 के लेवल को ब्रेक करता है तो नीचे की ओर हमारा पहला टारगेट रहेगा 22,680 और दूसरा टारगेट रहेगा 22,650। nifty यदि गैप अप ओपन होता है तो नीचे की ओर लास्ट टारगेट 22,650 तक आपको देखने को मिल सकता है और ऊपर की ओर 22,910। आइए अब जानते हैं यदि nifty गैप डाउन ओपन हो तो क्या ट्रेड बनेगी। यदि कल nifty गैप डाउन ओपन होता है और ऊपर की ओर 22,750 के लेवल को ब्रेक करता है तो ऊपर की ओर हमारा पहला टारगेट रहेगा 22,785 और दूसरा टारगेट रहेगा 22,820। गैप डाउन की कंडीशन में ऊपर की ओर हमारा लास्ट टारगेट 22,820 तक रहेगा। यदि नीचे की ओर 22,710 के लेवल को nifty ब्रेक करता है तो नीचे की ओर पहला टारगेट रहेगा 22,660 और दूसरा टारगेट रहेगा 22,550। यदि nifty गैप डाउन ओपन होता है तो नीचे की ओर आपको 22,550 तक के टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं। तो अब देखना यह है कि कल nifty गैप अप ओपन होता है या गैप डाउन। गैप अप की कंडीशन में ऊपर की ओर 22,910 तक के टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं और नीचे की ओर यदि गैप डाउन होता है तो 22,550 तक का टारगेट। तो दोस्तों, इसी प्रकार के nifty prediction संबंधी वीडियो डेली देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से आप हमारे फ्री Teligram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जहां पर हम मार्केट टाइम में लाइव ट्रेडिंग संबंधी पोस्ट भी करते रहते हैं। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching Trade Guru.